So hello students, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, हमने अपने RRB NTPC का जो यूट्यूब प्रोग्राम है वो शुरू कर दिया है। कल यानी कि सिक्स्थ सितंबर को मैंने बायोलॉजी का पहला लेक्चर अपलोड किया। आप लोगों की तरफ से काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला। इसी तरह से रिस्पांस देते रहिए। आगे हम लोग पूरे शेड्यूल के साथ जनरल स्टडीज़ के कोर्स को कंप्लीट करवाएंगे। तो जिन लोगों ने ग्रुप हमारे टेलीग्राम का नहीं ज्वाइन किया है तो वो लोग फटाफट से ग्रुप ज्वाइन कर लें और उसमें आपको जो भी लेक्चर होता रहेगा उसका पीडीएफ मिलता रहेगा। अपार्ट फ्रॉम that, आज हम लोग क्योंकि current affairs की क्लास को शुरू कर रहे हैं तो जितने भी स्टूडेंट्स मंथली current affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको एक लिंक दिया गया होगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आप जो मंथली current affairs है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? तो दोस्तों, जो RRB NTPC का जो एग्ज़ाम है जिसके अंदर जनरल स्टडीज़ के 40 सवाल आएंगे, तो उन 40 सवालों में से लगभग लगभग आप देखिए जो कंबाइंड 50% जो क्वेश्चंस होंगे वो साइंस और करंट से ही होंगे, यानी कि 40 में से 20 के आसपास जो क्वेश्चंस होंगे, हो सकता है 25 भी हो जाएं, वो साइंस और करंट के ही पोर्शन से होंगे। इसीलिए हमने साइंस और करंट को सबसे पहले लिया है। क्लियर? तो आज मैं current affairs में बहुत इंपॉर्टेंट आपसे चीज़ें डिस्कस करने वाला हूं, तो वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक जरूर देखें और आपको अगर बात पसंद आए तो तभी लाइक करें, वरना वीडियो को डिसलाइक कर दें। क्लियर? तो दोस्तों, current affairs सारे स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम रहती है और सारे स्टूडेंट्स ये शिकायत करते हैं कि सर करंट अफेयर याद नहीं होता। तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि आप लोगों को current affairs इसलिए याद नहीं होता क्योंकि आप current affairs कहीं से भी न्यूज़ को उठाते हो और उसको पढ़ना शुरू कर देते हो। Current affairs भी अपने आप में एक सब्जेक्ट है जिसका एक बेस होता है। अगर वो बेस आपका तैयार है तो फिर current affairs में आपको क्या करना है, सिर्फ उसको अपडेट करते रहना है और वो आपका अपने आप तैयार हो जाएगा। तो उसमें क्या होगा, आपको कभी ये सवाल पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि सर छः महीने का पढ़ें या एक साल का पढ़ें, आपको हर चीज़ अपने आप अपने फॉर्मेट के अनुसार तैयार हो जाएगी। तो आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन लेके आया हूं, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। How to make notes for current affairs, current के नोट्स कैसे बनाएं और current affairs कितने महीने का पढ़ें। मैंने कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी इसमें कवर की हैं ताकि वो आप लोगों को समझ में आ जाए। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है कि current affairs कितने महीने का पढ़ें। तो मैं हमेशा ये एडवाइस करता हूँ कि एग्जाम से छः से बारह महीने, मतलब मिनिमम अगर आपको पढ़ना है तो छः महीने का पढ़ें और अगर मैक्सिमम पढ़ना है तो बारह महीने यानी कि एक साल का पढ़ें। ठीक है, मेरी एडवाइस ये रहेगी कि अगर एक साल का पढ़ेंगे तो वो ज़्यादा सही रहता है। लेकिन होता क्या है, कि एग्जाम से पहले के जो छः महीने होते हैं वहाँ से सवाल आने की फ्रीक्वेंसी हमेशा ज़्यादा रहती है। तो मैं यही बोलूँगा कि अगर आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है तो छः से छः महीने का पढ़ें, अदरवाइज़ आप बारह महीने का पूरा पढ़ें, ठीक है। लेकिन अगर आप आज के मेरे लेक्चर को देखोगे तो मैं आपको ये गारंटी देता हूँ कि इसके बाद आप ज़िंदगी भर current affairs पढ़ोगे। कल के दिन जॉब भी लग जाएगी ना तो भी आप current affairs पढ़ोगे और आपको याद रहेगा, क्योंकि current affairs का मकसद सिर्फ एग्जाम के लिए नहीं है, आपको अपने देश और दुनिया की आसपास की जानकारी होनी चाहिए। क्लियर? तो यही मेथड मैं आपको आज बता रहा हूं कि कैसे आपने पढ़ना है। कुछ कुछ न्यूज़ में डिस्कस करूंगा। इस फॉर्मेट को अपने पास आप संभाल के रखिए। उसके बाद कल से हम लोग फॉर्मेट नहीं बताएंगे, आपको जो न्यूज़ है इंपॉर्टेंट वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मैं कल आपको बताऊंगा कि हमने किस किस प्रकार से current affairs हम लोग करेंगे। हम लोग जैसे जो डेली का current affairs है उसके तो कुछ आठ दस क्वेश्चन करेंगे करेंगे, लेकिन हम पुराना भी कवर अप करेंगे मंथ वाइज, ठीक है ना। तो वो हम लोग उल्टा शुरू करेंगे, जैसे अभी सितंबर है तो अगस्त, ठीक है ना, तो उससे पहले जुलाई, जून, इस तरह से उसको कवर अप करेंगे। वो आपको कल के लेक्चर से पता चल जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने current affairs के कुछ बेसिक्स को तैयार करना है। तो आप जैसे यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आपको क्या लिखा है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर यही है कि current affairs को सेक्शंस में डिवाइड करो, divide current affairs into sections. Clear? आपने current affairs को सेक्शंस में डिवाइड करना है, अलग अलग सेक्शंस में डिवाइड करना है। और उसके बाद अब आप देखिए किस तरह से न्यूज़ पढ़े जाते हैं। जैसे सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है वर्ल्ड न्यूज़, यानी कि विश्व समाचार, ठीक है ना। तो वर्ल्ड न्यूज़ में अच्छा, ये सब आपको current affairs का लेक्चर देखना तो जरूरी है ही, लेकिन अगर आप कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ें, चाहे वो हिंदी का न्यूज़पेपर हो, चाहे वो इंग्लिश का न्यूज़पेपर हो, जैसे हिंदी में आप दैनिक जागरण, हिंदुस्तान, अमर उजाला कुछ भी पढ़ लें, ठीक है, या जनसत्ता पढ़ लें, और अंग्रेजी में आप इंडियन एक्सप्रेस, द हिंदू कुछ भी पढ़ते हो, टाइम्स ऑफ इंडिया, कोई भी न्यूज़पेपर आप फॉलो करते हो, मेरी आपसे ये सलाह जरूर है कि सुबह उठते उठते कम से कम कम से कम आप आधा घंटा न्यूज़पेपर के पेज पलट के जरूर देखिए, ठीक है ना। जो करंट है वो तो हम आपको यहाँ से पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे, लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ने से क्या होता है, आपके दिमाग के अंदर एक फॉर्मेट तैयार हो जाता है कि किस तरह से क्या-क्या चल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले आपने वर्ल्ड न्यूज़ में कवर करना है इवेंट्स यानी कि घटनाएं, पॉलिटिक्स यानी कि राजनीति, डिस्प्यूट्स यानी कि विवाद। तो दोस्तों जो विश्व समाचार हैं उनको कवर अप करने के टाइम पे आप एटलस का प्रयोग जरूर करें, क्योंकि मान लीजिए किसी देश के बारे में बात हो रही है, किसी घटना के बारे में बात हो रही है, किसी विवाद के बारे में बात हो रही है, ठीक है ना, तो वो चर्चा में रहता है, ठीक है। अब आजकल तो आप देखिए मीडिया को रिया चक्रवर्ती की न्यूज़ के अलावा कोई फुर्सत ही नहीं है, ठीक है ना। तो जो रियल न्यूज़ है वो तो आपको टीवी चैनल्स के थ्रू पहुंच ही नहीं पाती है बिल्कुल भी, ठीक है। आप देखेंगे रात दिन एक ही तरह का डिस्कशन चलता रहता है। लेकिन अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो न्यूज़पेपर में इस तरह की जो घटनाएं होती हैं उनको तवज्जो दी जाती है। उसके अलावा अगर आप न्यूज़पेपर भी नहीं पढ़ना चाहते हैं तो हम तो अपने लेक्चर में कवर करेंगे ही करेंगे। लेकिन आप एट, मैं आपको बताऊंगा कि एटलस का प्रयोग कैसे करना है। जैसे मान लीजिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया हुआ है बेरूत एक्सप्लोजन के बारे में, कुछ दिनों पहले ये शायद चार अगस्त की घटना थी, ठीक है। तो डेट आपको याद रखनी है क्योंकि किसी किसी एग्जाम में इतनी इंपॉर्टेंट इवेंट होता है कि उसकी डेट पूछ लेता है, ठीक है ना। अब ये विश्व की घटना है, वैसी भारत में भी घटनाएं होती हैं, जैसे कि वो कोझिकोडे में प्लेन क्रैश हुआ, तो पता होना चाहिए आपको, कारण पता होना चाहिए बेरूत वाले का, ठीक है ना। और आपको ये पता होना चाहिए बेरूत कहाँ पर है, कौन से समुद्र के किनारे है, किस महाद्वीप में है। तो इस तरह के पूरे के पूरे जो इवेंट्स हैं दुनिया के, वो आपको ऐसे कवर अप करने, मतलब एक न्यूज़ पढ़नी है और उसको 360 डिग्री सोचना है, समझ में आया कि नहीं है। चाहे वो कोई घटना हो, चाहे वो कोई राजनीति से संबंधित हो, या चाहे किसी भी देश के बीच में विवाद हो। जैसे अमेरिका का कभी चीन के साथ विवाद होता है, कभी ईरान के साथ विवाद होता है, ठीक है ना, कभी भारत का पाकिस्तान के साथ विवाद हो जाता है, कभी चाइना के साथ विवाद हो जाता है, ठीक है ना। तो एक एग्जाम्पल तो मैंने आपको ये दे दिया। दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, जैसे अमेरिका में अभी राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं, तो राष्ट्रपति चुनाव के वहां के संविधान में एक फिक्स डेट है, क्या है आप मुझे कमेंट में बताएं। उसके बाद राष्ट्रपति किस दिन अपने पद को संभालेगा उसकी भी एक फिक्स डेट है, क्लियर। वहां पे कौन-कौन सी पॉलिटिकल पार्टी होती है, ठीक है ना। वहां की जो संसद है जिसको हम लोग कांग्रेस बोलते हैं, तो उसके बारे में तो ये पूछ सकता है वहां पर आपके एग्जाम में, और वो छोटा सा एक क्वेश्चन बना देगा वहां पर, ठीक है ना। वो बोलेगा कि अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव की तिथि क्या होती है, या अमेरिकी राष्ट्रपति किस तिथि से अपना कार्यभार संभालता है, या अमेरिका में जो राष्ट्रपति चुनाव है उसकी प्रक्रिया को क्या कहते हैं। छोटे-छोटे सवाल। तो ये मैं आपको सिर्फ आज एक एग्जाम्पल दे रहा हूं कि आगे आने वाले करंट के लेक्चर्स में क्या-क्या होने वाला है। हमारे जो करंट के लेक्चर्स हैं वो बाकी लेक्चर्स से बिल्कुल अलग होंगे, क्योंकि हम उसमें आपको पूरा बैकग्राउंड के साथ समझाएंगे और आप करते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, वो अच्छी बात है, ठीक है ना। इसके अलावा दूसरा तरीका क्या है कि अगर आपके रटने की क्षमता अच्छी है तो फिर आप मतलब छः या एक साल पुराने का सारा current affairs पढ़ो, उसमें से दस सवाल कोई आएंगे एग्जाम में या पंद्रह आएंगे, तो वो तो बहुत इंपॉसिबल है याद रखना। लेकिन अगर इस तरीके से पढ़ोगे तो घटनाओं को कनेक्ट करके पढ़ सकोगे, तो ऑप्शन देख के भी आप आंसर्स कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया विश्व घटनाओं में।
उसके बाद दूसरे जो महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं वो खेल जगत से आते हैं। तो दोस्तों खेल जगत में आपको टिप देना चाहूंगा कि सबसे ज़्यादा फोकस, पहला पॉइंट आप पढ़िए, आपका महिला प्रतियोगिताओं के ऊपर होना चाहिए। जो भी फीमेल इवेंट्स होते हैं स्पोर्ट्स के, ठीक है, चाहे वो महिला क्रिकेट का विश्व कप हो, चाहे वो महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो, चाहे महिला फुटबॉल का विश्व कप हो, चाहे महिला हॉकी वर्ल्ड कप हो, महिलाओं वाले क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है ना। मेन स्ट्रीम मीडिया में भले ही उनको उतना ना कवर किया जाता होगा, लेकिन एग्जाम में वो काफ़ी पूछे जाते हैं। तो पहली टिप तो याद रखें, कोई भी महिला विश्व खेल प्रतियोगिता अगर हो रही है तो उसको जरूर ध्यान दें। अभी कोविड की वजह से प्रमुख खेल प्रतियोगिताएं नहीं हो रही हैं, तो इसका मतलब क्या है, कोविड से पहले की जो खेल प्रतियोगिताएं हुई थी वो आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी। उसके बाद जो खेल हैं उनके खिलाड़ी, खासकर जो विदेशी खिलाड़ी हैं और उनके देश आपको पता होने चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। खासकर जो लॉन टेनिस के खिलाड़ी हैं उनके वो देश पूछता है, ठीक है ना, या फिर फार्मूला वन जो होती है रेस, ठीक है। और खासकर जो हमारे इंडिया में जो पॉपुलर स्पोर्ट्स हैं, अगर आप थर्ड पॉइंट में देखेंगे, जैसे क्रिकेट तो बहुत पॉपुलर है, तो क्रिकेट के ऊपर क्वेश्चन बनेगा तो बहुत ही लीक से हटके बनेगा। या तो वो रणजी से कोई क्वेश्चन पूछ लेगा अगर कोई रिकॉर्ड बनाए रणजी ट्रॉफी में, या फिर वो पूछ लेगा महिला विश्व कप क्रिकेट का, या महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, या महिला कोई चैंपियंस ट्रॉफी वगैरह हो रही है तो क्रिकेट से वहां से सवाल पूछेगा, ठीक है। मेन स्ट्रीम में क्रिकेट से जैसे मान लीजिए कोई खिलाड़ी रिटायर हुआ तो उसके बारे में, उसके कोई बहुत ही अलग कीर्तिमान बनते हैं तो उनके बारे में पूछ सकता है। लेकिन जो अन्य स्पोर्ट्स हैं जैसे हॉकी हो गया, ठीक है, उसके बाद बास्केटबॉल हो गया, टेबल टेनिस हो गया, ठीक है, लॉन टेनिस हो गया, इस तरह के जो स्पोर्ट्स इंडिया में पॉपुलर हैं, जो खेले जाते हैं, उतने पॉपुलर नहीं है लेकिन खेले जाते हैं, उनके बारे में आपको जरूर यहाँ पर पढ़ना है। तो वो तो आपको बताते रहेंगे, लेकिन इस, इस पीडीएफ को हमेशा अपने पास संभाल के रखें, आपको इसका प्रिंट लेके चिपका लें, याद रहेगा कि कहाँ पर आपने तीर मारना है, ठीक है। उसके बाद विश्व की प्रमुख खेल प्रतियोगिताएं और भारत की प्रमुख खेल प्रतियोगिताएं इसमें आ जाएंगी, ठीक है। तो जिसके अंदर आपको पता ही है वो जो लिस्ट आएगी आपके पास, इसके लिए एक लिस्ट भी बना सकते हैं आप लोग, अपनी जीके की बुक्स में देख सकते हैं कि कौन-कौन सी प्रमुख खेल प्रतियोगिताएं हैं, ठीक है। तो जो ध्यान देने लायक खेल है मैंने आपको बताया, लॉन टेनिस से क्वेश्चन आते हैं, चेस से बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। उसी तरह से आपका जो हॉकी है, हॉकी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फार्मूला वन जो रेस होती है उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद कुछ खेल विवाद होते हैं, स्पोर्ट्स कंट्रोवर्सी, सेकंड पॉइंट आप देख सकते हैं। स्पोर्ट्स कंट्रोवर्सीज में आप देखिए, जैसे कोई खिलाड़ी डोपिंग टेस्ट में फंस गया या किसी का कोई घटना हो गई, कोई किसी विवाद में फंस गया, ठीक है। खिलाड़ियों का संन्यास, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, उनका योगदान, उनका संन्यास, जैसे महेंद्र सिंह धोनी के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। खिलाड़ी द्वारा कोई लिखित पुस्तक हो, तो वो भी चर्चा में रहती है। किसी खिलाड़ी का देहांत हो चुका हो, चाहे वो भारत का, स्पेशली इसमें भारत के रहते हैं जो प्रमुख खिलाड़ी हैं और विश्व के भी प्रमुख खिलाड़ी, उनके बारे में उनके नाम पूछ सकता है, उनकी डेट याद नहीं करनी है, ठीक है। उसके बाद प्रमुख खेल अवार्ड और उनकी रैंकिंग्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि भारत के अंदर प्रमुख खेल अवार्ड, जैसे आप देखिए अर्जुन अवार्ड है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है, तो उसके बारे में पहली बार कब दिया गया, क्या दिया गया, तो जब हम आपको पढ़ाएंगे कोई न्यूज़ तो उसका 360 डिग्री एनालिसिस करेंगे। वर्ल्ड में भी जो वो स्पोर्ट्स के अवार्ड्स होते हैं या जो रैंकिंग्स होती है, जैसे आईसीसी की रैंकिंग्स आती है, फीफा की रैंकिंग आती है, ठीक है, तो वो सब आपको याद रखनी जरूरी है, इनको जरूर आप ध्यान में रखें, ठीक है। उसके बाद प्रमुख खेल संगठन आते हैं, जैसे फीफा मैंने बताया आपको, बीसीसीआई के बारे में बताया, ठीक है ना, वर्ल्ड हॉकी फेडरेशन के बारे में, उनका कोई चेयरमैन नियुक्त हुआ है, कुछ भी हुआ है, तो वो सब आपको बताना वहां पर जरूरी है। उसके बाद आते हैं पुस्तक एवं लेखक, बुक्स एंड ऑथर। सबसे ज़्यादा पूछी जाती हैं विवादों में घिरी पुस्तकें, चर्चित जो पुस्तकें होती हैं, ठीक है, या फिर जो विवाद में घिरे हुए लेखक होते हैं, जैसे अरुंधति रॉय हैं, काफ़ी विवादों में रहती हैं, तो अरुंधति रॉय की कोई पुस्तक आएगी तो सबसे पहले एग्जाम में वो पूछी जाएगी, इस बात को याद रखना, क्लियर है कि नहीं है। उसी तरह से आप देखिए जो तस्लीमा नसरीन हैं वो भी काफ़ी विवादों में रहते हैं, ठीक है ना, तो आ, इस तरह से मतलब सलमान राशिद वगैरह, तो इनकी पुस्तकें जो रहती हैं, ठीक है, वो काफ़ी चर्चाओं में रहती हैं, कंट्रोवर्सीज में रहती हैं। तो ये तो आपको जैसे ही आपको पढ़ोगे आपको हर अखबार में ये मिल जाएगा और हम भी आपको नोट्स में बताते रहेंगे। किसी राजनेता, खिलाड़ी, अभिनेता के द्वारा लिखी गई पुस्तक वो काफ़ी चर्चाओं में रहती है। जैसे अभी डॉक्टर प्रणब मुखर्जी जी का देहांत हुआ तो उनके द्वारा कौन-कौन सी किताबें लिखी गई वो इंपॉर्टेंट है। कोई आरबीआई का गवर्नर जैसे रघुराम राजन काफ़ी चर्चाओं में रहे थे, तो रघुराम राजन ने काफ़ी किताबें लिखी हैं, तो वो किताबें पूछी जा सकती हैं एग्जाम में, ठीक है। नरेंद्र मोदी जी द्वारा अगर कोई पुस्तक लिखी गई है तो वो पूछी जा सकती है। तो इस तरह से वो चर्चा में पुस्तकें रहती हैं। या किसी पुस्तक का हमारे प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति जी द्वारा उद्घाटन किया गया हो तो वो पुस्तक भी काफ़ी चर्चाओं में रहती है, तो वो भी हम आपको वहाँ पे बताएंगे। तो अगली कैटेगरी आपकी ये हो गई। उसके बाद आती है सरकारी योजनाएं यानी कि गवर्नमेंट स्कीम्स। सरकारी योजनाओं में तीन बातें ध्यान रखनी है। एक तो दिनांक, कब से वो लागू हुआ, दूसरा किस मंत्रालय के द्वारा किया गया, या फिर कोई राज्य की योजना है तो किस राज्य के द्वारा शुरू की गई, और उसके बेनिफिट्स और बेनिफिशरीज यानी कि लाभार्थी और लाभ क्या है, वो आपको सरकारी योजनाओं में समझना है, ठीक है ना। तो ये आपको मैं इसके लिए एडवाइस ये करूंगा कि आप इनकी पूरी की पूरी लिस्ट बना लें सरकारी योजनाओं की, ठीक है। अगर दिक्कत आ रही है तो मुझे कमेंट में लिखें, मैं आपके लिए पूरी की पूरी सरकारी योजनाओं की कंपाइल करके लिस्ट बना दूंगा इस फॉर्मेट के साथ, ठीक है ना। तो वो करंट की भी रहेंगी उसमें और पुरानी भी रहेंगी। उसके बाद देखिए इंपॉर्टेंट, थोड़ा सा ये ऊपर हो गया, सॉरी, ठीक है। तो उसके बाद आप देखिए इंपॉर्टेंट बिल्स एंड एक्ट्स, यानी कि प्रमुख विधेयक, जैसे सी ए एन आर सी चर्चाओं में रहा, इसी तरह से अलग अलग तरह के विधेयक चर्चाओं में रहते हैं, तो उनकी विषय वस्तु क्या है, अगर उनके साथ कोई विवाद जुड़ा है तो विवाद क्या है और उसके इंपॉर्टेंट प्रावधान क्या हैं। कुछ संशोधन होते हैं बहुत सारे विधेयकों में, तो उनके ऊपर भी एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। और ये आप जब current affairs करेंगे तो ये सारे एग्जाम्स के लिए आपको फायदेमंद होगा। कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं होता है जिसमें आप सिर्फ फैक्ट पढ़ के जाओ, तो तब आप स्कोर कर सकते हो अगर आपका लक और मेमोरी अच्छी है तो। लेकिन इस मेथड को फॉलो करोगे, इनके हिसाब से करंट पढ़ोगे तो एक तो मज़ा आएगा, किसी भी काम को करने में मज़ा आना चाहिए, और दूसरा आप हमेशा अपडेटेड रहोगे। उसके बाद देखिए चर्चित व्यक्ति जो रहते हैं, जैसे ऑथर हैं, लेखक हैं, सोशल वर्कर हैं कोई, ठीक है, जैसे आप देखिए झुम्पा लाहिड़ी जी, उनके बारे में आप, कैलाश सत्यार्थी, ये सब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये लोग चर्चाओं में क्यों रहते हैं, चाहे वो पर्यावरण से जुड़े हुए कार्यकर्ता हों, चाहे वो राजनीति से जुड़े हुए हों, चाहे मानव अधिकारों से जुड़े हुए हों, ठीक है ना। तो ये सब। उसके बाद खिलाड़ी चर्चाओं में जो रहते हैं, बॉलीवुड के सितारे काफ़ी चर्चाओं में रहते हैं अपने काम की वजह से। अब ऐसा नहीं कि कंगना रनौत चर्चा में है या आमिर खान चर्चा में है तो वो पढ़ना है। अगर किसी ने किसी को कहीं का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, किसी राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, बाघों के संरक्षण के लिए किसी को जिम्मेदारी सौंपी गई है, तो वो चाहे बॉलीवुड हो चाहे हॉलीवुड हो, दोनों ही चर्चाओं में रहते हैं। उनसे जुड़े विवाद। प्रमुख आतंकवादी संगठन पूछा जाता है एग्जाम में, क्योंकि ये काफ़ी चर्चाओं में रहते हैं, ठीक है। तो ये आतंकवादी संगठन कहाँ का है। अगर कोई जज न्यायाधीश अपने ऐतिहासिक फैसलों के लिए चर्चाओं में है तो इंपॉर्टेंट है। उद्योगपति, अगर उनका नाम किसी सूची में आता है, अमीरों की सूची में, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नियुक्तियां बहुत इंपॉर्टेंट है अलग अलग विभागों की, चाहे वो राष्ट्रीयकृत बैंक हो, चाहे वो आपकी सरकारी संस्थाएं हों, चाहे सीबीआई हो, विजिलेंस कमीशन हो, railway बोर्ड हो, ठीक है ना, नीति आयोग हो, नीति आयोग के सीईओ हों, तो वो सब अपॉइंटमेंट्स इंपॉर्टेंट है। और देहांत भी इंपॉर्टेंट है अलग अलग हस्तियों के। अब देखिए उसके बाद मैंने इंपॉर्टेंट बताया ज्योग्राफी का करंट, ठीक है ना। अब आप सोचेंगे सर ज्योग्राफी का करंट क्या होगा, तो देखो ज्योग्राफी में बड़ी सारी घटनाएं होती है। जैसे मान लीजिए कहीं कोई ज्वालामुखी फटा, जैसे इंडोनेशिया में कोई ज्वालामुखी फटा, तो आपको एटलस में देखना है उसके आसपास कहाँ पर है, क्या है। कहीं पर वनाग्नि, फॉरेस्ट फायर, कोई नदी चर्चाओं में है, कोई बांध चर्चाओं में है, कोई जो है झरना या जो तालाब है वो चर्चाओं में है, तो वो आपको सारी खबरें यहाँ पे मिल जाएंगी। उसके बाद कहीं पर कोई आपदा आ गई, भूकंप आ गया, कुछ हो गया, ठीक है। एटलस में आपको बेसिक मैपिंग का ज्ञान होना चाहिए, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कौन सा देश कहाँ पर है, उसकी राजधानी क्या है, ठीक है। प्रमुख सी जो ये ज्योग्राफी का टॉपिक नहीं है, ज्योग्राफी में तो पढ़ोगे पढ़ो, करंट का ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे साउथ दक्षिण चीन सागर यानी कि साउथ चाइना सी की बात हो रही है, तो आपको पता होना चाहिए एटलस में एटलीस्ट साउथ चाइना सी है कहाँ पर, उसके आसपास की कंट्रीज कौन सी हैं, क्या है, क्योंकि उससे क्या है आपको ज़्यादा वो क्लियर होगा। अब जैसे बेरूत है तो बेरूत आपकी लेबनान की कैपिटल है, तो पता होना चाहिए लेबनान कहाँ पर है, ठीक है। मेडिटेरियन सी कहाँ पर है, प्रशांत महासागर, सॉरी मेडिटेरियन सी को हम लोग क्या बोलते हैं, मैं मेडिटेरियन सी का नाम भूमध्य सागर, ठीक है ना। तो इस तरह से वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद सीमा विवाद, सीमा विवाद बड़े इंपॉर्टेंट है, जैसे काला पानी वाला विवाद हुआ था नेपाल के साथ, उसी तरह से भारत और चीन के बीच में जो सीमा विवाद होते हैं, भारत और पाकिस्तान के बीच में एक तो कश्मीर का मुद्दा तो है ही, एक सर क्रीक वाला मुद्दा आपने सुना होगा रण ऑफ कच्छ में, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए, मैं तो आपको बता रहा हूँ कि ये सब पीडीएफ आप अपने पास संभाल के रखने हैं। उसके बाद सॉरी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स, ये अवार्ड्स की स्पेलिंग गलत होगी तो प्लीज़ कमेंट में मत लिखना, मैं पहले ही मैंने देख चुका हूँ उसको, ठीक है। तो अवार्ड में नोबेल पुरस्कार तो है ही है, मैन बुकर पुरस्कार है, इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पुरस्कार मिलते हैं विश्व और भारत में, ठीक है, आप अपनी जनरल नॉलेज की बुक देखेंगे तो पीछे आपको लिस्ट मिल जाएगी उसकी, ठीक है, तो वो लिस्ट से देख लें, बाकी हम लोग करंट में कवर करेंगे, लेकिन उनको भी पढ़ते रहे, कभी मौका लगेगा तो मैं उनको भी कवर अप करूंगा पीडीएफ के फॉर्म में, ठीक है ना। तो सभी प्रमुख अवार्ड उनके क्षेत्रों की एक लिस्ट बना लें, पत्रकारिता में कौन सा दिया जाता है, कहां पर कौन सा दिया जाता है, तो वो सब आपको मिल जाएगा। उसके बाद है पर्यावरण, पर्यावरण के अंदर अलग अलग सम्मेलन होते हैं, ठीक है ना, उन सम्मेलनों के बारे में कहीं भारत में हो रहा है, कहीं विश्व में हो रहा है, तो करंट में वो आ जाता है, उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लें। जब हम किसी भी सम्मेलन के बारे में करेंगे तो आपको बताएंगे कि कैसे वहाँ पे करना है। इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन, पर्यावरण से रिलेटेड जो संगठन है, जैसे इंडिया के अंदर बहुत सारे हैं, नेशनल इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट है, ठीक है, नीरी है, ये सब है, तो वो सब पता होना चाहिए आपको पर्यावरण से संबंधित। अगला इंपॉर्टेंट है विज्ञान और प्रौद्योगिकी, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आएंगे, जैसे कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अंतरिक्ष, तो अंतरिक्ष में भैया नासा ने ये भेजा, अभी आपने देखा होगा इंडिया के अंदर कौन कौन से सैटेलाइट लॉन्च हुए, अभी आपने देखा होगा गल्फ कंट्रीज में उन्होंने मार्स ऑर्बिटर मिशन भेजा यूएई ने, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो भारत में पीएसएलवी, जीएसएलवी सब इसके अंदर कवर होगा। उसके बाद न्यूक्लियर एनर्जी से रिलेटेड बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है, तो वो मैं आपको बताऊंगा। कंप्यूटर और आईटी से रिलेटेड, मान लीजिए कोई मालवेयर, कोई रैंसमवेयर चर्चाओं में है, ठीक है, कोई नया सॉफ्टवेयर आया है, कुछ नई तकनीक आई है, तो वो चर्चाओं में रहती है। फार्मा इंडस्ट्रीज, कोई नई ड्रग्स, ठीक है ना, चर्चाओं में है, जैसे अभी कोरोना की वजह से बहुत सारी ड्रग्स चर्चाओं में थी, ठीक है ना, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन बहुत चर्चाओं में रही, तो वो पूछेगा एग्जाम में। अब ये एक, एक दिन पढ़ने का काम नहीं है, अगर आप डेली आधा आधा घंटा न्यूज़पेपर दो तो ये सब बहुत ही सहज हो जाता है। आप पेपर में, क्योंकि आपको याद नहीं करना है, आपको बस अपने दिमाग में स्टोर करना है। कोई भी चीज़ अगर आपने देर तक पढ़ी होगी, इंटरेस्ट से पढ़ी होगी, तो वो आपकी मेमोरी में अपने आप आ जाएगी। मेमोरी में अपने आप आएगी तो एग्जाम में ऑप्शन देखते ही आप कर लोगे। उसके बाद सोशल मीडिया, सोशल मीडिया के कोई विवाद हैं तो वो चर्चाओं में रहते हैं। इसी तरह से रक्षा, कोई लड़ाकू विमान जैसे राफेल बहुत चर्चाओं में रहा, ठीक है, कोई मिसाइल है उसका टेस्ट हुआ है, परीक्षण हुआ है उसके बारे में, प्रमुख युद्धपोत भारत के, तो इसको मैं सब कवर अप करूंगा वहाँ से, ठीक है ना। फिर आते हैं अर्थव्यवस्था में, तो आरबीआई के समाचार, आरबीआई की न्यूज़, कोई अनाउंसमेंट किया आरबीआई ने, सरकार ने कोई अनाउंसमेंट किया है, कोई नया आर्थिक सुधार का पैकेज है, जैसे नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के बारे में घोषणा की गई थी, ठीक है, कोरोना के पैकेज के बारे में घोषणा की गई थी, तो ये सब कुछ इकोनॉमी यानी कि अर्थव्यवस्था वाले उसमें आता है। यानी कि कोई बैंकों के बारे में अगर कोई समाचार है, ठीक है, किसी बैंकों का विलय हो रहा है, वो सब अर्थव्यवस्था के अंदर आएंगे। उसके बाद प्लेसेस इन न्यूज़, प्रमुख प्रमुख स्थान, मान लीजिए कहीं से कोई पुरातत्व कोई साक्ष्य मिले हैं, आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, कोई कंट्रोवर्सी में कोई जगह रही है, ठीक है ना, कहीं पर कोई घटना हुई है, चाहे आतंकवादी घटना हो चाहे कुछ इवेंट हो, तो वो सब चीज़ें यहाँ पर रहते हैं। और उसके बाद लास्ट में आते हैं अन्य तथ्य, तो सड़क, पुल, हाईवे, इनके उद्घाटन अगर किए जाते हैं, कौन सी लंब, सबसे लंबी सड़क, सबसे ऊंचा पुल, ये सब वो तो आता ही आता है। उसके बाद प्रमुख दिवस एवं उनके कार्यक्रम, जैसे कि मान लीजिए एड्स डे फर्स्ट दिसंबर कुछ घोषणा की है सरकार ने, पर्यावरण दिवस पे कोई घोषणा की है, ठीक है ना, तो ये सब वहाँ पर आता है, इनकी भी लिस्ट आपको मिल जाएगी। आप प्रमुख दिवसों को याद कर लें, उसके बाद उनकी इवेंट्स को याद करें। जैसे आप देखिए विश्व एलिफेंट डे अभी रिसेंटली सेलिब्रेट किया गया था, कमेंट में आप लिख सकते हैं, ठीक है, तो वो न्यूज़ में रहा था। उसके बाद राज्य, अलग अलग राज्यों की अलग अलग घटनाएं चर्चाओं में रहती है, चुनाव चर्चाओं में रहते हैं, और राजनीति से संबंधित समाचार जो देश विदेश के हैं वो चर्चाओं में रहते हैं। तो आपने देखा इतने सारे आपके फैक्ट्स हैं current affairs में। आज हमने आपको दो तीन न्यूज़ यहाँ पे कवर की पुरानी। अब कल से मैं क्या करूँगा, अब जब न्यूज़ कवर अप करूँगा तो मैं आपको उसके पूरे के पूरे चीज़ों के बारे में बताऊंगा, सिर्फ फैक्ट नहीं बताऊंगा कि कहाँ कहाँ तक उसको पढ़ना है और क्या क्या उसमें बेसिक रिसर्च आपने करना है। तो I hope आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आप मंथली current affairs चाहते हैं तो वो आपको इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन के लिंक में मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम that, अगर आप आ, आ, ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं जहां पर आपको सारी पीडीएफ्स मिलेंगी, तो वो भी आप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो आज रात आठ बजे तैयार रहिए, हमारा बायोलॉजी का अगला लेक्चर आएगा जहां पे मैं पूरी पाचन प्रक्रिया और पोषण एवं कुछ बीमारियों के बारे में चर्चा करूंगा। Thank you, thanks a lot.